Hello everyone, welcome back our YouTube channel. तो आज हम लोग पढ़ेंगे कॉमन मेडिकल टर्म। नॉर्मली मेडिकल्स में यूज़ होने वाले जो टर्म्स हैं उनको आज हम लोग देख लेते हैं। फर्स्ट है एनाल्जेसिक। एनाल्जेसिक मेडिसिन वो सारी मेडिसिन होती हैं जो पेन रिलीफिंग पेन रिलीफिंग को कम करती हैं। जैसे कोई मेडिसिन है उसमें एनाल्जेसिक लिखा हुआ है तो वो पेन को रिलीफ करने का काम करती है। एंड सेकेंड है antipyretic drug use to reduce fever. It means यह फीवर को कम करने में यूज़ होती है। Antiseptic stop growth of micro organism, जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म के ग्रोथ को जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म के ग्रोथ को रोकती हैं उसे एंटीसेप्टिक ड्रग कहते हैं। एंटीप्यूरिटिक ड्रग, एंटीप्यूरिटिक ड्रग वो ड्रग है जो एजिंग को कम करती है। एंड नेक्स्ट है एगोनिस्ट ड्रग। एगोनिस्ट ड्रग ऐसा ड्रग ऐसा ड्रग जो किसी रिसेप्टर पर अटैच होती हैं। It means receptor पर जाने के बाद अपना एक्शन स्टार्ट करती हैं, उनको एगोनिस्ट ड्रग कहते हैं। एंड नेक्स्ट है एंटागोनिस्ट ड्रग, जो किसी रिसेप्टर पर अटैच नहीं होती हैं और न ही न ही कोई उनका एक्शन शो करती हैं, उसे एंटागोनिस्ट ड्रग कहते हैं। जो एगोनिस्ट ड्रग होती हैं, एगोनिस्ट ड्रग के एक्शन को रोक देती हैं, उसे एंटागोनिस्ट ड्रग कहते हैं। एंड नेक्स्ट है नेक्स्ट है एंटी नियोप्लास्टिक ड्रग। वो वो ड्रग ये वो ड्रग होती हैं जो कैंसर सेल के ग्रोथ को रोकती हैं। एंजाइना, पेन इन चेस्ट, यदि किसी व्यक्ति के चेस्ट में पेन हो रहा है तो उसे हम लोग एंजाइना कह सकते हैं। Anaemia, deficiency of haemoglobin in blood, blood में हीमोग्लोबिन की कमी को एनीमिया कहते हैं। इसके अलावा और भी कुछ मेडिकल टर्म्स हैं जिसके अंत में सफिक्स आइटिस जुड़ा रहता है। Itis, I T I S, it means inflammation. Inflammation क्या होता है? किसी भी किसी भी सेल्स या टिश्यू के अंदर किसी भी सेल्स या टिश्यू के अंदर फ्लूइड का एकुमुलेशन हो जाना, फ्लूइड इकट्ठा हो जाता है, उसे इन्फ्लामेशन कहते हैं। फर्स्ट है कार्डाइटिस, इन्फ्लामेशन इन हार्ट। यदि हार्ट में इन्फ्लामेशन हो जाए तो उसे कार्डाइटिस कहते हैं। आर्थराइटिस, इन्फ्लामेशन इन ज्वाइंट, यदि ज्वाइंट में इन्फ्लामेशन हो जाए, सूजन आ जाए, आर्थराइटिस कहते हैं। ऐसे ही बहुत सारे बहुत सारे टर्म्स होते हैं जो यूज़ किए जाते हैं, जैसे ब्रोंकाइटिस, इन्फ्लामेशन इन ब्रोंकी जो रिस्पायरेटरी ट्रैक से रिलेटेड है। Colitis, inflammation in colon, it means intestine से रिलेटेड है। Colpitis, inflammation in vagina, reproductive system से रिलेटेड है। ग्लोसाइटिस, इन्फ्लामेशन ऑफ टंग, यदि आपके जीभ में कोई इन्फ्लामेशन हो जाए तो उसे ग्लोसाइटिस कहते हैं। Hepatitis, inflammation in liver.
गैस्ट्राइटिस, इन्फ्लामेशन इन स्टमक, अमाशय में कोई सूजन आ जाए तो उसे गैस्ट्राइटिस कहते हैं। मेट्राइटिस, इन्फ्लामेशन इन यूट्रस, ये भी रिप्रोडक्टिव सिस्टम से रिलेटेड है। एंड I hope कि आपको सारा ये समझ में आया होगा। अगर समझ में नहीं आया तो आप इस वीडियो को फिर से एक बार रिपीट करके सुनिए, तुरंत आपको समझ में आ जाएगा।